haathee ने बछड़े को बचाने के लिए tamilnadu के अधिकारियों को धन्यवाद दिया। aaeees अधिकारी ने शेयर किया veediyo. tamilnadu के polaachee में van adhikaariyon ने nahar में गिरे एक haathee के बच्चे को बचाने और उसे उसकी मान से मिलाने के लिए असाधारण साहस और samarpan दिखाया। aaeees अधिकारी supriya sahu ने van adhikaariyon की एक प्रेरक कहानी साझा की, जिन्होंने एक छोटे haathee के बच्चे को बचाने और उसकी मान से मिलाने के लिए असाधारण samarpan और साहस का प्रदर्शन किया। 24 pharavaree को eks पर अपने पोस्ट में saahoo ने एक दिल छू लेने वाला क्षण भी साझा किया जब haathee ने tamilnadu के koyambatoor जिले के polaachee से बचाव अभियान के बाद van adhikaariyon को धन्यवाद दिया। यह सब तब शुरू हुआ जब bachhada galatee से फिसल कर nahar में गिर गया और मान के प्रयासों के बावजूद पानी के तेज बहाव के कारण बछड़े का बाहर आना मुश्किल हो गया। F D Ramasubramaniam, D D B Teja, Pugalenthi FRO, Thilakar forester, Saravanan forest guard, Vellingiri forest guard, Murali forest watcher, Rasu forest watcher, Balu APW, Nagaraj APW, Mahesh APW और चिन्नाथान फॉरेस्ट गार्ड के एनईटीआरटीवी में एक सराहनीय टीम एई बछड़े के बचाव के लाए। बचाव अभियान में आने वाली कठिनाइयों के बावजूद van adhikaariyon के असाधारण प्रयासों के कारण अंततः haathee के बच्चे का उसकी मान के साथ सफल पुनर्मिलन हुआ। saahoo ने उस मार्मिक क्षण का एक veediyo भी साझा किया जब haathee की मान ने समर्पित वनवासियों के प्रति अपना आभार व्यक्त कराने के लिए अपनी सूंड उठाई। जैसे ही पोस्ट ऑनलाइन सामने आई आई सी एटीन हजार से ज्यादा बार देखा गया। वन्यजीव प्रेमियों ने पोस्ट के टिप्पणी अनुभाग में अपने विचार व्यक्त की। यह हृदयस्पर्शी डीआरएसएचवाई वास्तव में हमें जानवरों और मनुष्यों के बीच गहरे बंधन की याद दिलाता है। युवा haathee को बचाने और उसकी मान के साथ फिर से मिलाने में हमारे समर्पित वनवासियों के वीरतापूर्ण प्रयासों के लिए धन्यवाद। करुणा के ऐसे कार्य मानवता में हमारे विश्वास को बहाल कराते हैं और महत्व पर जोर देते हैं वन्यजीव संरक्षण के लाए। koyambatoor जिले के polaachee में इस खूबसूरत भाव को देखा कर आभारी हूँ, एक व्यक्ति ने कहा।